घर में खुशहाली लाने के 18 सरल उपाय। अगर इन उपायों को अपने जीवन में अपना लेते हैं तो कहते हैं कि घर में खुशहाली, सुख समृद्धि बहुत जल्दी आती है। तो चलिए जानते हैं कि वो उपाय हैं क्या। नंबर एक, सुबह उठकर सबसे पहले घर की मालकिन अगर एक तांबे के लोटे से पाक पानी से घर के मुख्य द्वार पे पानी के छींटे डालती हैं तो घर में धन आने का रास्ता खुल जाता है। नंबर दो, अगर आप चाहते हैं कि घर में खुशियां बनी रहे तो आप कोई भी काम करें तो पहले दुआ पढ़ लें। नंबर तीन, घर में कभी भी झाड़ू को खड़ा करके नहीं रखें, उसे पैर नहीं लगाएं, नहीं उसके ऊपर से गुजरें और घर में बरकत की कमी हो जाती है। झाड़ू हमेशा किनारे रखना चाहिए। नंबर चार, सप्ताह में एक बार जरूर समुद्री नमक अथवा सेंधा नमक से घर में पोछा लगाएं, इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। नंबर पाँच, महीने में दो बार किसी भी दिन घर में लोबान, नीम के पत्ते, कपूर, लौंग, अगरबत्ती की धुनी देने से घर में ऊपरी हवा का बचाव रहता है तथा बीमारी दूर होती है। घर में सुबह सुबह कुछ देर के लिए आयत जरूर लगा कर रखें, इससे घर में नकारात्मक शक्ति नहीं होती है। नंबर छः, पहली रोटी गाय के लिए निकालें, इससे घर में खुशी बनी रहती है। नंबर सात, विद्यार्थियों को मोर पंखा अपनी किताब में या फिर स्टडी टेबल पे रखना चाहिए, इससे पढ़ाई में मन लगता है। अगर आपसी रिश्तों में मनमुटाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो तो उसका मतलब मंगल ग्रह कमज़ोर है। इसके लिए आप शनिवार के दिन सुंदरकांड या पाठ करें। वहीं जिन लोगों की कुंडली में राहु दोष होता है उन्हें उत्तर पश्चिम दिशा में मोर पंख रखना चाहिए, इससे रह का दोष कम होता है। नंबर आठ, अगर आप चाहते हैं कि घर में सुख शांति बनी रहे तो हर एक अमावस के दिन घर की अच्छी तरह सफाई करके बेकार सामान घर में ना रखें और साफ पवित्र जगह पर कच्ची लस्सी का छींटा देकर धूप बत्ती जलाएं। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर का ईशान कोण सबसे ज्यादा पवित्र और सकारात्मक फल देने वाला हिस्सा होता है। इस कारण से जीवन में तरक्की और सफलता पाने के लिए हमेशा इस स्थान को हल्का और साफ सुथरा रखना चाहिए। इस स्थान पर पूजा स्थल बनाना काफी शुभ होता है। नंबर नौ, घर में कर्ज व बीमारी कभी समाप्त नहीं होती है तो इससे बचने के लिए घर में साफ सफाई अवश्य रखें। नंबर दस, चांदी की कटोरी में कपूर जलाकर रसोई में दिखाएं। प्रतिदिन रात में जब परिवार के सभी सदस्य खाना खा लें तो रसोई की साफ सफाई करने के बाद चांदी की छोटी सी कटोरी में कपूर जलाकर रसोई में दिखाना चाहिए। मान्यता है कि इससे अन्न और धन में बरकत बनी रहती है। इसके साथ ही परिवार के सदस्य को सेहत पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। नंबर ग्यारह, बिस्तर पर बैठकर कभी खाना ना खाएं। ऐसा करने से बुरे सपने आते हैं और घर में जूते चप्पल इधर-उधर बिखेर कर या उल्टी सीधी करके नहीं रखनी चाहिए। इससे घर में अशांति उत्पन्न होती है और दरिद्रता आती है। नंबर बारह, पति पत्नी में प्रेम बढ़ाने के लिए शयन कक्ष में कपूर जलाएं। यदि पति पत्नी में अक्सर तनाव की स्थिति बनी रहती है तो रात को सोने से पहले शयन कक्ष में कपूर जलाकर दिखाना चाहिए। इससे सकारात्मकता का प्रभाव बढ़ता है, जिससे तनाव को दूर करने में सहायता मिलती है। माना जाता है कि प्रतिदिन ऐसा करने से पति पत्नी के बीच का तनाव दूर होता है और रिश्ता मजबूत बनता है। नंबर तेरह, घर में प्रवेश हेतु एक द्वार ही रखें। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के मुख्य द्वार पर तीन दरवाजे शुभ नहीं होते हैं। घर में प्रवेश हेतु उत्तर और पूरब की दिशा बेहतर होती है। दक्षिण की दिशा में भूल कर भी द्वार न दें, इससे घर में नकारात्मक शक्ति का आगमन होता है। नंबर चौदह, धार्मिक और वास्तुशास्त्र के नजरिए से तुलसी का पौधा बहुत ही पूजनीय और सकारात्मक प्रभाव वाला पौधा माना जाता है। तुलसी के पौधे में कई तरह के औषधीय गुण भी मौजूद होते हैं। वास्तु के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा उत्तर दिशा में होता है, वहां पर हमेशा खुशहाली, तरक्की और सकारात्मकता बनी रहती है। नंबर पंद्रह, कहते हैं कि साफ सफाई को पसंद होती है, इसलिए घर के मुख्य द्वार दरवाजे को साफ रखें और बाहर गंदगी फैली होने पर नकारात्मक बढ़ती है। घर की उत्तर दिशा में मनी प्लांट लगाना लाभदायक होता है। इसके लिए हरे रंग के गमले का प्रयोग करें। अगर आप घर को हरा भरा बनाना चाहते हैं तो इसी दिशा में कई और पौधे लता तथा लताएं लगा सकते हैं। नंबर सोलह, शाम के समय पूजा करते समय सरसों के तेल का दीपक जलाएं और उसमें दो लौंग भी डाल दें। आप चाहें तो ये दीपक रोजाना प्रवेश द्वार के दोनों ओर या फिर एक तरफ जला सकते हैं। ऐसा करने से बड़े बुजुर्गों को आशीर्वाद प्राप्त होता है, जिससे घर में बरकत होती है। नंबर सत्रह, घर में जब भी रोटी बनाएं तो तवा गर्म होने के बाद उसमें थोड़े से दूध के छींटे ज़रूर मारें। माना जाता है कि ऐसा करने से हर तरह के दोषों से निजात मिलती है। इसके साथ ही पहली रोटी गाय को खिलाएं। इस रोटी में एक थोड़ा सा गुड़ या फिर चीनी रख सकते हैं। नंबर 18, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्यास्त के समय या फिर बाद में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी घर में चली जाती हैं और अलक्ष्मी का वास हो जाता है और दरिद्रता पीछा नहीं छोड़ती। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Bye bye friends.